स्वागत है आपका स्टार्ट Investment में। और आज के इस VIDEO में मैं आप लोगों को एक धमाकेदार न्यूज़ बताने वाला हूँ। शेयरहोल्डर की यहाँ पे Lottery लग चुकी है। जी हाँ दोस्तों, एक कंपनी ने ज़बरदस्त Split की घोषणा कर दी है और अगर आपके पास इस कंपनी का एक शेयर होगा रिकॉर्ड डेट के दिन तो आपका एक शेयर 10 शेयर में कन्वर्ट हो जाएगा। और साथ ही साथ अगर आपके पास कंपनी के रिकॉर्ड डेट के दिन शेयर्स आपके पास होंगे तो आप लोगों को ज़बरदस्त Dividend भी मिलने वाला है। आज ही के दिन कंपनी ने घोषणा की है। साथ ही साथ Q4 के रिजल्ट्स की घोषणा भी इस छोटी सी केमिकल सेक्टर की कंपनी ने कर दी है और Q4 के रिजल्ट्स कंपनी के ज़बरदस्त बन के आए हैं और एक Multibagger stocks बनता हुआ ये दिखाई दे रहा है। तो एक बार डिस्क्लेमर को ज़रूर रीड आउट कर लीजिएगा। तो इस छोटी सी कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन आप लोगों को बताना चाहता हूँ, मात्र पाँच चार सौ बत्तीस करोड़ रुपए का है। अगर 52 वीक का हाई देखा जाए तो 1440 का और 52 वीक का लो 200 रुपये का है। यस्टरडे ही मैंने VIDEO बना के आप लोगों को बताया था और जिन्होंने ये मौका आज सुबह में उठाया होगा, बाई किया होगा, उन लोगों को आज ही के दिन कम से कम 8% का Profit उनके पॉकेट में आसानी से आ गया होगा। अगर यहाँ पे फेस वैल्यू देखी जाए शेयर की तो 10 रुपये की है और इसी फेस वैल्यू को एक शेयर के बदले 10 शेयर में कन्वर्ट किया जा रहा है, यानी कि 10 रुपये की फेस वैल्यू को 1 रुपये की फेस वैल्यू में कन्वर्ट किया जा रहा है। अगर आपके पास 10 शेयर होंगे तो 100 शेयर में कन्वर्ट हो जाएंगे और 100 शेयर होंगे तो 1000 शेयर में कन्वर्ट ये हो जाएंगे। साथ ही साथ इस छोटी सी कंपनी का अगर डेट देखेंगे तो कंपनी के ऊपर बिल्कुल भी डेट नहीं है, जीरो डेट वाली ये कंपनी है। कंपनी का नेट एनुअल Profit 17 करोड़ रुपीस का और Profit आफ्टर टैक्स जो है 26 करोड़ रुपीस का है। फ्री कैश फ्लो 12 करोड़ रुपए का और 5% के करीब की सेल्स ग्रोथ है और कंपनी में प्रमोटर की होल्डिंग 55% से ज़्यादा की है। तो कंपनी काफ़ी अच्छा काम करती हुई दिखाई दे रही है। कंपनी के कुछ प्रोज और कुछ कॉन्स आप लोगों को बताना चाहूँगा। कंपनी हैज़ रिड्यूस्ड डेट, बहुत बड़ी बात है। Company is almost debt free, यानी कि कंपनी पे डेट नहीं है, लेकिन कंपनी का यहाँ पे थोड़ा सा बताया जा रहा है कि रिटर्न ऑन इक्विटी कम है। साथ ही साथ कंपनी के सेल्स और ऑपरेटिंग Profit आप लोग यहाँ पे रीड आउट कर, कर सकते हैं ईजीली। 2010 से ही यहाँ पे डेटा अवेलेबल है। पिछले 2 सालों का डेटा आप लोगों को बताना चाहूँगा। 2019 में 128 करोड़ रुपए की सेल्स हुई और 2020 में 115 करोड़ रुपए की। ऑपरेटिंग Profit 2019 में 20 करोड़ रुपए का और 2020 में 19 करोड़ रुपए का। और 2021 के आंकड़े जो कि लेटेस्ट कंपनी ने आज डिक्लेयर किए हैं वो मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। तो ये रहे कंपनी के आंकड़े आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर। सबसे पहले तो कब तक के आंकड़े ये 31 मार्च 2021 वन तक के आंकड़े हैं और रुपीज़ इन लैक्स हैं। देख लीजिए रुपीज़ इन लैक्स हैं। तो मैं आप लोगों को आंकड़े यहाँ पे बता देता हूँ। सबसे पहले टोटल इनकम। अब कोई भी कंपनी हमें उसे स्टडी करना है, भले ही Split दिया हो, Bonus दिया हो, Dividend दिया हो, कुछ भी दिया हो, लेकिन कंपनी की अर्निंग तो होनी चाहिए और वही जानते हैं हम लोग इस वीडियो में पहले। तो यहाँ पे देखेंगे ईयर एंडेड 2020 के लिए, मार्च 2020 के लिए देखेंगे तो कितना कंपनी का टोटल यहाँ पे इनकम हुआ था बारह हज़ार चौंतीस। जी हाँ दोस्तों, बारह हज़ार चौंतीस इन लाख रुपीज़ है, ये बार बार नहीं पढ़ूंगा, बहुत लंबी वैल्यू है, बारह हज़ार चौंतीस। और वही इंक्रीज होके 2021 में कितना हो गया है, चौदह हज़ार सात सौ उन्यासी। तो देख लीजिए अच्छा खासा उछाल यहाँ पे टोटल इनकम में कंपनी के दिखाई दे रहा है। वहीं अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर की बात की जाए तो पिछले क्वार्टर में मार्च 2020 के क्वार्टर में दो हज़ार आठ सौ पिचासी जो वैल्यू थी वो इंक्रीज़ हो गई, कितनी हो गई, चार हज़ार आठ सौ चार इन लाख रुपीज़ है ये, लाख रुपीज़ में। तो सोच लीजिए चार हज़ार आठ सौ चार लाख रुपए कंपनी की यहाँ पे टोटल इनकम हो रही है मार्च 2021 के क्वार्टर में, और पिछले क्वार्टर से कितना ज़बरदस्त उछाल यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है। तो कंपनी की इनकम में अच्छा खासा उछाल हुआ है। यहाँ अब ये चीज़ें चेक करना ज़रूरी हो जाता है कि कहीं कंपनी के एक्सपेंसेस तो नहीं इंक्रीज़ हुए ज़्यादा। तो कंपनी के एक्सपेंसेस पिछले साल पूरे साल में देखेंगे तो 9,800 लाख रुपए के, जो कि मार्जिनली इंक्रीज़ हुए हैं, मात्र 9,800, ऑलमोस्ट 10,000 लाख रुपए मान सकते हैं, 10,124 लाख रुपए। तो इसके एक्सपेंसेस जो हैं कंपनी के मार्जिनली इंक्रीज़ हुए हैं और बहुत अच्छी ये बात है। तो यहाँ पे आप कंपनी का हम लोग प्रॉफिट देख लेते हैं कि प्रॉफिट कितना हुआ है कंपनी का। तो साथ ही साथ यहाँ पे प्रॉफिट मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। तो ये देख लीजिए कंपनी का जो प्रॉफिट है दो हज़ार दो सौ चौंतीस लाख रुपए का हुआ था पिछले साल, पूरे साल का है ये मैं बता रहा हूँ 2020 का। 2021 में अगर देखा जाए यहाँ पे तो चार हज़ार छः सौ चौवन लाख रुपए का हुआ है दो हज़ार इक्कीस में, जो कि बहुत बड़ी बात है। ऑलमोस्ट डबल से भी ज़्यादा कंपनी का यहाँ पे प्रॉफिट हो गया है। और क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखेंगे आप लोग तो आपकी आंखें खुली की खुली रह जाएंगी। मार्च 2020 के क्वार्टर में six fifty nine, six fifty nine lakh rupees का यहाँ पे, अ, प्रॉफिट बन के आया था, जो कि इंक्रीज़ होके मार्च 2021 के क्वार्टर में एक हज़ार छः सौ नब्बे लाख रुपए का बन के आ गया है। बहुत बड़ी ये वैल्यू है। आप लोग भी यहाँ पे वीडियो को पॉज करके आसानी से इस डेटा को रीड आउट कर सकते हैं। अब अर्निंग पर शेयर, कंपनी का अर्निंग पर शेयर मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि कितनी ज़बरदस्त उछाल आई है और ऑलमोस्ट डबल हो गया है। पिछले साल इसका देखेंगे बेसिक, तो यहाँ पे सबसे पहले तो, अ, कितना बावन रुपये के करीब यहाँ पे कंपनी का जो है ईपीएस बन के आ रहा था, जो कि इस साल एक रुपये का बन के आ रहा है, एक सौ छः रुपये। अपने आप में ये बहुत बड़ी बात है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर पिछले क्वार्टर का 2020 के मार्च क्वार्टर का अर्निंग पर शेयर सोलह रुपये का था, इस साल के मार्च 2021 का जो अर्निंग पर शेयर है थर्टी नाइन रुपीज़ का है। बहुत बड़ी बात है ये। कंपनी के क्वार्टर फोर के जो रिजल्ट्स हैं शानदार रहे हैं, ये ज़बरदस्त रहे हैं। कंपनी में अच्छा खुश, अच्छा खासा जो है उछाल आ सकता है। एक Multibagger stock ये पहले ही है। कंपनी का नाम बताना चाहूँगा आप लोगों को, Indo Borax and Chemical Limited. जी हाँ दोस्तों, यस्टरडे ही वीडियो बना के बताया गया था कि शेयरहोल्डर को नींद नहीं आएगी क्योंकि कंपनी ऐसी घोषणा आज करने वाली थी और कंपनी ने ऐसी घोषणा यहाँ पे कर दी है। ये देख सकते हैं आप लोग क्लियरली, सबसे पहले 14 जून 2021 का ये लेटर है, यानी कि आज का ही ये लेटर है। और किसको ये लेटर लिखा गया? बीएसई को, क्योंकि बीएसई के ऊपर ये कंपनी लिस्टेड है। आज इसकी बोर्ड मीटिंग होने वाली थी क्वार्टर फोर और रिजल्ट्स के बारे में, Dividend के बारे में और Split के बारे में। तो Dividend और Split, क्वार्टर फोर के रिजल्ट आप लोगों को मैंने बता दिए। अब Dividend और Split बताना चाहूँगा। थोड़ा सा जो यहाँ पे ये पेज है ना, थोड़ा सा इसकी जो, अ, मतलब क्लैरिटी इतनी ज़्यादा है नहीं, लेकिन मैं पढ़ के आप लोगों को बताऊँगा। सबसे पहले Dividend के बारे में इन्फॉर्मेशन। तो कंपनी का जो मैनेजमेंट है टेन रुपीज़ पर इक्विटी शेयर का इन्होंने Dividend डिक्लेयर कर दिया है दस रुपये की फेस वैल्यू के ऊपर। जी हाँ दोस्तों, यानी कि जब शेयर Split हो जाएगा तो उसके बाद जो है ये Dividend दस रुपये पर शेयर नहीं रह जाएगा, वन रुपीज़ पर इक्विटी शेयर हो जाएगा। लेकिन जब तक दस रुपये यहाँ पे ये, अ, इक्विटी शेयर्स की फेस वैल्यू दस रुपये है, तब तक कंपनी को कितना Dividend मिल रहा है, दस रुपये। और अगर कंपनी का Split हो जाता है उसके बाद Dividend मिलता है तो एक रुपये Dividend के हिसाब से मिलेगा आप लोगों को। ये चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखनी ज़रूरी है। अब ये देख लीजिए Split के बारे में क्लियर कंपनी ने कर रखा है कि क्या बोलते हैं पैरा तीन में, considered and approved the split sub division of equity shares of the company from existing one equity shares of face value rupees ten each fully paid into 10 equity shares of face value rupees 1 each। देख लीजिए क्लियरली मेंशन कर दिया है कि जो दस रुपए की फेस वैल्यू वाले शेयर थे कंपनी के, उस एक शेयर को कंपनी ने एक रुपए की फेस वैल्यू वाले दस शेयर में तोड़ने का जो विचार था उसको कंसिडर भी कर दिया है और अप्रूव भी कर दिया है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि रिकॉर्ड डेट के दिन आपके डीमैट अकाउंट में अगर आपका इंडो बोरैक्स केमिकल लिमिटेड का एक शेयर अगर आपके डीमैट अकाउंट में रहेगा तो दस शेयर आपके वो कन्वर्ट होके हो जाएंगे। लेकिन यहाँ पे Split में ये ध्यान रखने वाली बात होती है कि जो करंट मार्केट प्राइस हो जा-, होता है वो भी सेम वे में डिक्रीज़ हो जाता है। तो आप लोग बोन सॉरी Split से पहले भी फ़ायदा उठा सकते हैं और Split के बाद भी। Split से पहले फ़ायदा कैसे होता है कि अभी जो रैली हो रही है, आज ही के दिन का मैं डेटा दिखाऊंगा तो कितनी अच्छी खासी रैली हुई है, वो फ़ायदा मिलता है। और Split के बाद का फ़ायदा जो होता है कि वो मार्केट प्राइस जो होता है वो डिक्रीज हो जाता है और शेयर जो हैं सस्ते हो जाते हैं। अगर आज की डेट में देखिए, अभी बताना चाहूँगा आप लोगों को, आज की डेट में देखिए, जैसे जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ एक हज़ार चार सौ अड़तालीस रुपये पे ये शेयर चल रहा है और सपोज that record date के दिन भी प्राइस यही रहता है। सपोज that कह रहा हूँ, वैसे तो बढ़ जाएगा या घट भी सकता है, वो share market के ऊपर है, लेकिन अगर यही रहता है डिवाइडेड बाई टेन कर दीजिए, क्योंकि दस शेयर हो रहे हैं तो एक हज़ार चौवालीस रुपये के करीब पर शेयर आ जाएगा। इतना सस्ता ये शेयर हो जाएगा और उस दिन अच्छा खासा उछाल फिर से शेयर के अंदर आ सकता है, क्योंकि कई लोगों को लगता है ये शेयर प्राइस अभी घट गया है, आसानी से इसको बाय किया जा सकता है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि कितना ज़बरदस्त ये उछाल आज के दिन देखने के लिए मिल रहा है। लगभग साढ़े सात प्रतिशत का उछाल यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है Indo Borax and Chemical Limited के अंदर। तो ये ज़बरदस्त न्यूज़ आप लोगों को बतानी थी। साथ ही साथ एक चीज़ कहना चाहता हूँ, डिस्क्रिप्शन में चार लिंक दिए गए हैं, aliceblue, Zerodha, Angel Broking and Upstox. चारों के लिंक पे क्लिक करें, अकाउंट ओपन करें और एंजॉय करें चारों की सर्विसेज। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बगल में जो बेल का आइकन है उसे प्रेस कर दीजिएगा। इससे होगा क्या कि share market की लेटेस्ट अपडेट आप लोगों तक पहुंचती रहेंगी और हम लोगों को भी इंकरेजमेंट मिलेगा और अच्छे अच्छे वीडियोज़ बनाने के लिए। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।